आज हम लोग करेंगे एप्लिकेशन्स ओफ गॉस लॉक आपको याद होगा ग्रैविटेशन में हम लोगों ने एक सिल्थोरम नाम का कोई चीज किया था याद है बोलो अब आज आ रही है कि नहीं तरह भुपीट कर सकते हूं मैंने कहा ग्रैविटेशन में एक सिल्थोरम नाम का कुछ किया था कि वह बाइसाब कि वह तो कुछ बोलो इस फॉर्टी बेच्चे में किसी को नहीं आदा रहा है कि याद नहीं हो कर किया हमने में एक सिल्थोरम लो जिसकी वजह से इंसाइड सॉलिड इस फेर या आउटसाइड सॉलिड इस फेर किसी पॉइंट पर फिल्लिया पोटेंशिल निकाला होगा देखो अभी कि तुम लोग का फुल पीता हूं मैं देखो हैं यहीं देखेंगा ग्रैविटेष्टेशन में न देखो घचेप लेक्टी में देखो देखो ङंजले कि एच्वार में से किसी में होना च्छले अभी धेखते हैं खुल में जो कॉछ यह समझने यह द python लिखते उपते वह नहीं क्या अनुक्त क्लास्रूम में तुम लोग अ की कि तुम पैतेटिक हालत है तो हुआ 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 है था हुआ हुआ कि यह जी से पहले वाले इसका मतलब तू में होगा फेर यह जो जिसकी वजाए से जी निकाला था इंसाइड छो दूओ अë दिखराय से थेर अथारम, दिख्छार- ओ भाई साब दिख्राय है ये सर्व फैदा दिखने से टॉपिक का नाम तक नहीं आदे तो अंदर का तो क्या ही आद होगा तुम लोगों को लिट विकार पढ़ा रहा हूं मैंसे बेटर तो फर्स्ट अधि विक विक रिखन्य के अधियु आदन नवी आदने के स्वाँ दो करेद़ था नवी आद्टियु आद्ट को लिटिए कि मैं अधिय cा देट प्रेकर लोगोड हम अनलम्य का उता ही लिए सिवा नवी सिवाट विक प्याद का वकुड का लिए लोगों अखेंट उल्यु ट्रीक फिल्ड़ पोटेंशियल पॉइंट चार्ज की वैजन से बुम लूग कॉइंट चार्ज की वजन सँे तेक्ट्रीक फिल्ड़ पोटेंशियल क्या क्या फोर्मूला होता है कुल पॉइंट चार्ज एकार एंट फिल्ड का क्या फॉर्मूला है कर दो तुम लोग अगर पॉइंट चार्ज से आठ डिस्टेंस दूर किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फिल्ड और पोटेंशियल का फॉर्मूला नहीं याद है तो यकीन मानों कोई मतलब नहीं है पढ़ने का बोलो के कोई बताएगा कोई बात नहीं है जाना मुझे नहीं पता है यहां पर चार्ज क्यू है तो उससे आर डिस्टेंस दूर इलेक्ट्रिक फिल्ड होता है के क्यू बाई आर स्क्वार और पोटेंशियल होता है के क्यू बाई आर याद है ऐसा कुछ क्यू बोला हाल ना कुछ तो बंद कर दूंगा नहीं तो पोई लिए तो नहीं मुझे पड़ाने का पर किस अ क्या याद तै वार याद है वो जा क्या याद है और्वा यार फॉर्मूला कुई है ही नहीं अ ऑ आर स्कूरर में कर दिए कुलम्स लॉग से इलेक्ट्रिक फिल्ड और पोटेंशियल के डेफिनिशन से वह फॉर्मूला आया था अब मालोग कुलम्स लॉग को नहीं यूज करना है तो गॉस लॉग से भी उसको डिराइब कर सकते हैं तो यह पॉइंट चार्ज है जिसके वज़े से पॉइंट पी जो का की रेडियस आर है ऐसा इसलिए एजिम किया कि इस सर्फेस के हर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फिल्ड का डिरेक्शन रेडियली आउटवर्ड होगा और एरिया वेक्टर के पर्पेंडिकुलर होगा हर जगा एरिया वेक्टर के एलॉंग होगा हर जगा एरिया वेक्टर और पर्पेंडिकुलर वेक्टर हर जगा सेम होगा और हर जगा फिल्ड की वैल्यू भी भी चाहिए होगी इस कॉंस्टेंट होगी तो हम लोग गॉसलोच से लिख सकते हैं तोटल एलेक्ट्रिक फ्लक्स इस क्यू अपॉन अप्सिलन नॉट that is surface integral of e dot ds is q upon epsilon 0 हर जगा e और ds के बीच का अंगल 0 degree है और हर जगा e की वैल्यू constant है तो e integral surface integral ds this is equal to q upon epsilon 0 यह total surface area होगा which is nothing but 4 pi r square तो इससे electric field की value हो गई q upon 4 pi epsilon 0 r square जो कूलम्स लोग से भी आता था और potential v is minus d e by dr तो इससे मुझे potential का formula मिल गया q upon 4 pi epsilon 0 r यह formula हम लोग कूलम्स लोग से भी बहुत पहले derive कर चुके हैं तुम लोग नहीं बता रहे हो इसका सिदा सिदा मतलब है कि घर में तुम लोगों ने एक भी question नहीं किया है time pass कर रहे हो कि तुम लोगों को सर्म आ रही हो या नहीं आ रही हो मुझे तुम लोगों को पढ़ाने में बहुत बहुत सर्म आ रही है झाल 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 पर वो फॉर्मिला आपने क्या लिखा है एकुल टू झाल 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 ये एक स्फेर है कंड़क्टिंग एस फेर है मतलब इस पर चार्ज देंगे तो चार्ज जिसके आउटर सर्फेस पर होगा इसके आउटर सर्फेस पर चार्ज दे दिया ये इसका रेडियस है कैपिटल आज इसे ले पोप्विकटल आ हम लोग इनटर्पल फिल्ड फिल्ड पोटेंशल नोंते हैं जो की इस से इस छेन प्वांट soon unm साइड लाई करें तो फॉर्स्ट केस इफ स्मॉल आर इस ग्रेटर एक्वल टू कैपिटल आर अगर ऐसा है तो इलेक्ट्रिक फिल्ड की वैल्यू तो यहां पर फिर और रेडियस का सरकल डूंडेंगे ड्रॉ करेंगे तो वह पॉइंट चार्ज के जैसा ही होगा जो उपर ड v is q upon 4 pi epsilon not r squared and v is q upon 4 pi epsilon not r जो पहले अभी लिखा था case 2 if a small r is less than r small r जब less than r होगा तो inside किसी point पर यहां पर अगर हम लोग कोई भी Gaussian surface करेंगे तो q in close 0 होगा तो q in close 0 है मतलब flux 0 है flux 0 है मतलब तो यहां पर electric field 0 होगा और electric field 0 होगा तो potential कितना होगा तो potential उतना ही होगा जितना इसके surface पर है मतलब 4 pi epsilon not capital r सब्सक्राइब ग्राविटेशन में बहुत discuss कर चुके हैं इसको इसको बट आई होग कि आप मैंसे किसी को याद हो मुझे तो डाउट है कि यहां इलेक्ट्रिक फिल्ड यहां पर डिस्टेंस आज तो जीरो से लेकर capital r तक electric field zero है capital r पर electric field की value maximum है उसके बाद electric field decrease करता है कैसे तो प्रोपोस्टनल टू वन बाई आर स्कॉयर के पोटेंसियल अगर देखें तो जीरो से लेकर capital r तक पोटेंसियल कॉंस्टेंट है कि इसके बाद potential hyperbolically decrease करता है कि प्रोपोस्टनल टू आर तो यह फिल्ड और पोटेंसियल का ग्राफ को जल्दी से इसको कॉपी कर लो प्रोपोस्टनल टू आर स्कॉपी करता है नार स्कॉपी करता है झाल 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 हो गया पॉक्या टैक्था तिर्फण टीकर्ट नेश्ट देख्वागी सब्सक्राइब एक से स्फियर कंडुक्टिंग स्फियर सेकेंड एड़ा कावन्नों से लग्या दो इसर 1 अब आ अब दॉख़ड एड विड्टाइम बिदॉख नोट्यविष उणिटरा दिखरा बने तृले सिर्टर्विप्ट्स buttons ये ससर्टिंगर है one is case to say case thing case three non-conducting sphere टेकं सेमध्य लिको को नौनक कैंड़क्टिंग किजगा नौनकंड कॉयर्टिंग कर दोJesus इतवाले अप्लिकेशन में कि नौन कंड़क्टिंग में क्या होगा ये जो चार्ज सर्फेस पर रहे वह सर्फेस पर नहीं रहेगा थ्रू आउन दोवोल्युम रहेगा यह ना वो अगर तुरू आउट दो वॉल्यूम रहेगा अभी दिख रहा होगा साइद इस तर अभी दिख रहा है थर्ड में यह नॉन कंडुक्टिंग इस फेर नॉन कंडुक्टिंग इस फेर में अगर हम किसी ऑबजेक्ट को नॉन कंडुक्टिंग ऑबजेक्ट को चार्ज देंगे तो वह सर्फेस पर नहीं इस में तुरू आउट दौ वॉल्यूम डिस्टिब्यूटेड होगा मतलब इस में क्यूँ चार्ज सर्फेस के अंदर है कि वॉल्यूम के अंद्र डिस्टिबूूटेड आनोड और इस में मुझे फ्ल्ड और 手 निकालना है तो केस वन आटसाइट पॉइंट के लिए अगर देखेंगे तो आटसाइट पॉइंट के लिए chord और पोटेंशियल में कोई फर्क नहीं परेगा क्योंकि जो भी गॉसियान सर्फिस लेंगे उस गॉसियान सर्फिस में चार्ज इंक्लोजड उतना ही रहेगा लेकिन इंसाइट सर्फिस पर फिल्ड और पोटेंशियल चेंज कर जाएगा धुरा मैं इसको और अश्य कर देता हूं देखूं इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्यों को चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम इन्टू फोर बाइ थिरी पाइ कैपिटल आर क्यूग अपॉन फोर पाइ एपसिलन नॉट आर स्कॉर ऐसा तो फोर पाइ को हटा दीजिए तो यह हो गया रो आर क्यूग अपॉन थिरी एपसिलन नॉट ए स्मॉल आर का स्कॉर यह हो गया इलेक्ट्रिक फिल्ड का एक्स्प्रेशन इसी तरह पोटेंशियल को देखोगे यही काम करो क्यों को लिख दो डेंसिटी इंटू उसका वाल्यूम फोर बाइ थिरी पाइ आर क्यूब ऐसा तो यह हो जाएगा आपका रो आर क्यूब विचिस कॉंस्टेंट अपॉन थिरी एपसिलन नॉट आर यह हो गया पोटेंशियल तो फिल्ड और पोटेंशियल आपका आउटसाइड स्फेर के लिए वही सेम एक्स्प्रेशन है केवल उसको रो के टर्म में चेंज किया और कुछ ने इंसाइड में क्या होगा कि इंसाइड में अब अंदर के किसी भी पॉइंट को लेकर गॉसियन सर्फिस बनाएंगे तो चार्ज इन क्लोज जिरो नहीं होगा तो इलेक्ट्रिक फिल्ड का expression मतलब ऐसे समझो सेम स्टोरी वही डॉट डी एस इस इक्वाल टू चार्ज इंक्लोजड अपॉन एपसिलन नॉट तो यह तो मेरा हो गया इंटू फॉर पाई स्मॉल आर स्क्वेर क्यों इंक्लोजड हो जाएगा देंसिटी इंटू फॉर बाई थिरी पाई उस छोटे से रेडियस के स्फेर में जितना भी चार्ज है तो ऐसा हो जाएगा तो पाई आर स्क्वेर को हटा दो यहां एक आर बचेगा तो इलेक्ट्रिक फिल्ड बिकांड विल्डी कम रू आपकॉन थिरी आपसिलन नॉट इंट्रिक फिल्ड का एक्स्पेसिज्ड आ गया तो इंसाइट पॉईंट पर पोटेंशल भी मिल जाया क्योंकि potential at point P is work done in bringing unit positive charge from infinity to a given point. So negative of work done by field to E dot DR ऐसा लिखेंगे. सो माइनस इंफिनिटी तो कैपिटल आर अधिस सर्फेस पर E dot DR माइनस E dot DR फ्रॉम कैपिटल आर तो स्मॉल आर तो यह तो potential at surface के बराबर हो जाएगा यह expression माइनस इंसाइट अधिक point पर electric field रो अर अपाउ थ्री आप्शिलल नाट इंटो DR पल्म कैपिटल आर टू स्मॉल आर सर्फेस पर potential कितना होगा, तो सर्फेस के लिए इस्मॉल आर को कैपिटल आर पुट कर दो तो स्मॉलस आर को capital R put करोगे तो Rho R square upon 3 epsilon not तो यह हो गया Rho capital R square upon 3 epsilon not minus Rho upon 3 epsilon not common यह हो जाएगा small r square minus capital R square upon 2 ऐसा होगा बोलो तो Rho upon 3 epsilon not common capital R square minus small r square by 2 minus minus plus R square by 2 तो यह हो गया Rho upon 3 epsilon not 3 R square minus small r square upon 2 यह मिल गया मुझे potential at point P का फॉर्मूला ग्रैविटेशन और इलेक्ट्रो में दोनों में सिमिलर फॉर्मूला है और यह सबसे लेंदी फॉर्मूला है कम यूज होता है तो याद रखना तो यह इंसाइड पॉइंट के लिए फिल्ड और पोटेंशिल का फॉर्मूला अब अगर हम ग्राफ पर जाएंगे इंसाइड पॉइंट के ग्राफ में तो आउटसाइड में तो कोई चेंज नहीं होगा न फिल्ड में न पोटेंशिल में जो चेंज होगा इंसाइड में तो इंसाइड में पहले फिल्ड जिरो था कंडक्टिंग में नॉन कंडक्टिंग में डिरेटली प्रोपोस्टनल टू आर है तो यह ग्राफ ऐसा होगा पोटेंशिल उसमें कॉंस्टेंट था इसमें पोटेंशिल देखो सेंटर पर मैक्जिमम होगा इक्वेशन में वैल्यू पुट करके देखो उसके बाद डिक्रीज करेगा फिर ऐसा वह मैक्जिमम भी कितना होगा वह वैल्यू भी बता सकते हो सर्फेस का पोटेंशिल हो जाएगा यह सर्फेस का है रो आर स्कॉर अपॉन थ्री एप्सिल नॉट और उसका थ्री वाइट टू वन पॉइंट फाइब टाइम्स उपर होगा रो आर स्कॉर अपॉन थ्री एपुलिल नॉट उसका 1.5 टाइम्स दाइब जिए रो आर स्कॉर अपॉन थ्री एपॉन आपॉन फाइब नॉट नॉट यह पोटेंशिल हो गया तो यह हो गया solid I mean non conducting sphere के case में फिल्ड और पोटेंशियल का फॉर्मूला कोशिश करो सोच समझ के लिखने का कि सिमिलर काम हम लोग ग्राइविटेशन में भी किये थे वहां इसका नाम सेल्थ्योरम था कि अपिकर लिजे झाल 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 हो गया? हो गया सबका? सफेर के कारण फिल्ड और पोटेंशियल कहीं भी पूछे बता सकते हैं चाहे कंडक्टिंग हो या नॉन कंडक्टिंग हो? पका? मा थैस दडिल्ड फे प्रधशिंगर को ड़ा सितवा श्यूकर खुछ़्क ही तर प्रधन सित खीब जे स्थेद्ट थक्रवट्पिंग्ट ब्लीपर्शिंगर से अट्यूकर 9 झाल झाल दिख रहा है यह सब्सक्राइब एक यह क्वेश्चन और एक और केवल स्पेरिकल चार्ज दिस्ट्रिबूशन के लिए फिल्ड और पोटेंशल से रिलेटेड क्वेश्चन घब एक यह कुटना दिखप पे यह झाल झाल आया कुछ समझ में question की नहीं क्केस्टेन समझने में कोई दिक्कत है बोलो दो यह स्फेयर है दोनों यह स्फेयर पर कुछ कुछ चार्ज है है दोनों को वाहर से जॉइन किया तो फाइनल चार्ज किस पर कितना है यह पूछा है तो चार्ज का फ्लो कब तक होगा जब तक दोनों का पोटेंशियल बराबर ना हो जाए यह सो अज़िए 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 करें जिसको जिसको लगे दिक्कत हो रहा है तुरंत करो सेकेंड करो वह सकता है बहुत लोगों को पहले सेकेंड हो जाए फिर फरस्ट हो जाए कि जल्दी कोशिस के जैसे ही कुछ आंसर आता है बोलिये अज़िए झाल करो झाल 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 प्लो आयां से फस्टका आयां से फस्टका कि फर्स्ट सेकेंड दोनों में से किसी का कुछ आंसर आया कि फर्स्ट देखो चलो इस पर चार्ज मान लो क्यों बच गया और इस पर चार्ज बच गया क्यू टू तो क्यू वन प्लस क्यू टू दोनों मिलाकर माइनस टू क्यू होगा यह सब्सक्राइश और सर्फेस वन और सर्फेस टू दोनों का पोटेंशियल इक्वल होगा क्योंकि एक ही वायर से कनेक्टेड है सर्फेस वन का पोटेंशियल कितना होगा तो पहला तो अपने खुद के चार्ज की वज़ा से तो बाहर वाले स्फेर के लिए सर्फेस वन इनसाइड पॉइंट है तो इनसाइड पॉइंट पॉइंट पर पोटेंशियल उतना ही होता है जितना की सर्फेस पर होता है तो के क्यू टू बाई टू आर होगा तो कि अंदर वाले सर्फेस पर एक तो खुद के सर्फेस वन के कारण पोटेंशियल प्लस सर्फेस टू के कारण पोटेंशियल ऐसा होगा पर अंदर वाले चार्ज के कारण पोटेंशियल तो अंदर वाले चार्ज के लिए बाहर वाला सर्फिस आउटसाइड पॉइंट है कि किव वन नाट दू आर आउटसाइड पॉइंट पर पॉइंट चार्ज ऐसा होता है प्लस इसके खुद के कारण तो के क्यू टू बाई टू आर प्लस के क्यू टू बाई टू आर इस चार्ज के लिए सर्फेस टू बाहर का पॉइंट है तो बाहर वाले के लिए पोटेंशिल का फॉर्मूला ऊपर देखो क्या होता है कि क्यू बाई आर जहां की आर डिस्टेंस होता है तो यहां से इसका डिस्टेंस टू आर के बाई आर हटा दो तो क्यू वन प्लस क्यू टू बाई टू इस एक्वाल टू क्यू बाई टू प्लस क्यू टू बाई टू क्यू टू बाई टू कैंसल तो यहां से क्यू वन इस एक्वाल टू जीरो दिख रहा है तो एक तो तो एक यूटन जीरू ओर क्यू तो मैन्स टू क्योगी हमारा आंसर फर्स्ट का अंदर वाले स्फेर पर नेट चार्ज जी रो और बाहर वाले स्फेर पर नेट चार्ज माइनश टू क्योग मैं यह चॉटि एस सोह आइस्ट क्रों क है नेश्ट कुझ से करो ऐसे ही ओए नेक्ट में तो पोटेंटिजल इक वल भी नहीं करना इंडिविज्डरी यह बीसी पर पोटेंशियल निकालना भी नहीं है और सब्सक्राइड कर देना ए गार्श माईनुस फाइक क्यूज वैं सब्सक्राइब कि इसी तरह पोटेंशियल एट सी तो सी मतलब यहां पर तो यहां पर अंदर वाले सर्फेस की वज़ासे होगा इसके वज़ासे भी होगा और खुद की वज़ासे होगा तो अंदर वाले सर्फेस की वज़ासे के क्यू बाइब फोर आर बी की वज़ासे के इंटू टू क्यू बाइब फोर आर सी खुद की वज़ासे के इंटू फोर क्यू बाइब फोर आर तो टोटल हो गया सेवन के क्यू बाइब फोर आर यह पोटेंशियल एट सी हो गया पोटेंशियल एक ए ए पर पोटेंशियल खुद के चार्ज की वज़े से के क्यूब आई आर मिडल वाले के लिए इंसाइड पॉइंट होगा तो इंसाइड पर पोटेंशियल उतना ही होगा जितना इसके सर्फेस पर है होगा इसी तरह सी थर्ड वाले स्फेर के लिए भी सर्फेस वन इंसाइड पॉइंट है तो उतना ही होगा जितना उसके सर्फेस पर है डाट इस के फोर के क्यूब ऐसा तो यह तीनों मिला के थिरी के क्यूब आ रहा या स्वाओ आट आ या की माईस दैना था जा तो भी स्थरी के कुब आर या सेवन के क्यू बाई फोर आर ऐसा था कि फूर त्रीज़ ट्वल माइनस सेवन माइनस फाइव के क्यू बाई आर यह अंसर होगा कि समझ के लिख लेजिए किसी स्टेप में दिक्कत है तो बताओ सेफ टो आपने वी माइनस वी सी किया तो और तो पूचा है यह सब्सक्राइब के की क्यू बाई-3 की भिए रोगाना स सब्सक्राइब झाल झाल वो गया आगे बढ़ू ये सो एक और क्वेश्चन है सिमिलर टू फर्स्ट वन इसको किजिए इसमें इनर्मोस्ट और आउटर्मोस्ट स्वेर को जॉइन किया है ठीक है कोशिश किजिए झाल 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 कि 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 यह कि कर तैंना है आई है किं फिर्षट ऑर संफिस मिला के टोटल चार्ज कितना है है फस्ट ऑर थोर्ट सफेस मिलाके टोटल चार्ज कितना है कि सुनाई दे रहा है तुम लोगों को तो एड़ करने आता है क्लास वन में पढ़ा होगा तो फर्स्ट और थर्ड सर्फेस मिला कर टोटल चार्ज कितना है इंनर मोस्ट सर्फेस पर मान लोग क्यूवण है आउटर मोस्ट सर्फेस पर मान लोak क्यूटू है तो जैसा इससे पिछले सम्मे करके दिखाया क्यूस प्लस प्लस क्यूटू का सम यहां कितना होगा कि की बोलो I can repeat, what will be the sum of a small q1 plus a small q2? इनर मोस्ट सर्फेस पर चार्ज क्यों दिया हुआ है? आउटर मोस्ट सर्फेस पर फाइब क्यों दिया हुआ है? चार्ज का री डिस्ट्रिब्यूशन होने के बाद इनर मोस्ट पर q1 है, आउटर मोस्ट पर q2 है, तो इन दोनों का सम टोटल चार्ज 6 q के बराबर होगा? यस सर्फ पोटेंशियल वन और थ्री इन दोनों का इक्वल होना चाहिए? यस सर्फ वन का पोटेंशियल बताओ एक्स्प्रेशन, क्या होगा? खुद के चार्ज की वज़ए से k q1 by r प्लस मिडल वाले स्फेर के चार्ज की वज़ए से k इंटू माइनस 2 q अपॉन मिडल वाले सर्फ वन इंसाइड पॉइंट है तो जितना उसके सर्फेस पर होता है डाट इस 2 r प्लस आउटर मोस्ट के लिए k q2 अपॉन 3 r इसी तरह थर्ड सर्फेस का पोटेंशियल क्या होगा? इनर मोस्ट की वज़ए से कितना होगा? के क्यू वन बाइ थ्री यार बेरी गूड मिडल वाले के लिए सर के इंटू माइनस टू क्यू अपॉन टू आर अपॉन थ्री आर आउटसाइड पॉइंट है ना? यह सो सॉरी प्लस खुद के लिए के क्यू टू अपॉन थ्री यार अब यह दोनों इकॉल होना चाहिए तो कि यह जोइंड है तो यह हो गया के क्यू वन अपॉन अपॉन आर माइनस 2KQ upon 2R plus KQ2 upon 3R KQ1 upon 3R minus K2Q upon 3R plus KQ2 upon 3R इसको इदर ले जाओ so K by R Q1 minus Q1 by 3 this is equal to इसको इदर ले जाओ 2KQ by R 1 by 2 minus 1 by 3 Q1 is equal to Q by 2 तो ये हो गया 1 by 2 minus 1 by 3 minus 1 by 6 that is minus KQ by 3R ये हो गया 2KQ1 upon 3R तो Q1 is minus Q by 2 है ना तो सर्फेस पर चार्ज कितना हुआ minus Q by 2 सेकेंड सर्फेस पर चार्ज कितना हुआ minus 11Q by 2 जितना था उतना ही minus 2Q और थर्ड सर्फेस पर चार्ज कितना हो गया 6Q minus Q by 2 that is 11Q by 2 ऐसा होगा ये ही चार्ज डिस्टिबूशन तीनों सर्फेस पर होगा चार्ज डिस्टिबूशन ही पूछा था ना या कुछ और find charges on its surface ठीक है जल्दी लिखो आगे बढ़ते हैं ठीक है आए ध प्यार्ज वें अजब से अजब सकते हैं झाल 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 आगे बाटे झाल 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 आगे प्टन झाल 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 मेर वाल रुछें टान हो आप सेंगे की तुछेंग। कि नाप नंद्दिंग सर्फेस्ट इसर बिस्टन हैं प्रॉब बार्पक्रावज़ ए कि लिए अप्टेज़ जाओ टनीनिट लिए दो रहते हम रहते हैं नॉन कंदुक्तिंग सर्फिस का मतलब इस पर अगर चार्ज देंगे तो चार्ज इसके पूरे वॉल्यूम में डिस्ट्रिब्यूट होगा यह एक सीट है वो मैंने क्रॉस सेक्षन बनाया है मालो इस पॉइंट पर मुझे इलेक्ट्रिक फिल निकालना है अपने मन से यह एक गॉसियन सेर्फिस मैंने बनाया सिलिंड्रिकल इसका लेंग एल है इसका रेडियस आ रहा है मालो थिकनेस त्यक्रिकल है तो यहां पर इलेक्ट्रिक फिल्ड इदर होगा और एरिया वेक्टर भी इदर होगा यहां पर भी इलेक्ट्रिक फिल्ड इदर होगा एरिया वेक्टर इदर होगा बाकी इन सारे कर्वड पार्ट पर एरिया वेक्टर इदर और इलेक्ट्रिक फिल्ड इदर मतलब इलेक्ट्रिक फिल्ड और एरिया वेक्टर के बीच 90 डिग्री होगा तो इस सर्फेस से अगर हम टोटल फ्लक्स देखेंगे तो यहां पर इंटू पाई आरे स्क्वेर यहां पर इंटू पाई आरे स्क्वेर यही टोटल फ्लक्स है और यह टोटल फ्लक्स होना कितना चाहिए तो चार्ज इंक्लोज्ड विदिन गौशियन सेलफेस अपॉन एप्सिलन नॉट तो यह हो गया टू पी इंटू पायार स्कुरेर चार्ज इंक्लोज्ड मतलब डेंसिटी इंटू थिकनेस इंटू एरिया यही चार्ज इंक्लोज्ड होगा अपॉन एप्सिलन नॉट पायर स्कूरर कैंसल हुआ तो इलेक्ट्रिक फेल्ड हो गया वजूम ब्याद्रॐ म है रिखनेस अपॉन तू एप्सिलन नॉट तो वॉल्यूम चार्ज इंक्शिटी इंटू थिकनेस कि इसे समझा ये क्या है वाल्यूम चार्ज देंसिटी और ये क्या है थिकनेस तो वाल्यूम चार्ज देंसिटी और थिकनेस को मल्टिप्लाई करोगे तो सर्फेस चार्ज देंसिटी होगा ये सिग्मा क्या है सर्फेस चार्ज देंसिटी तो फाइनली इलेक्ट्रिक फिल्ड इस सिग्मा अपन टू एप्सिलल नॉट ये नॉन कंड़क्टिंग सर्फेस के लिए किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फिल्ड का फॉर्मूला हुआ देखो ये डिस्टेंस से इंडिपेंडेंट है कंड़कि अफे कर लो स्टू झाल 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 हो गया हो गया आगे बढ़ू क्या बुल रहे हो हाना क्या क्या सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब कि यहीं अगर कंड़क्टिंग सर्फेस होता हूं कि इसमें चेंजें जोंगे क्या सब्सक्राइब चार्ज आउटर सर्फेस पर होगा होगा बोलो इसका मतलब है कि थिकनेस कुछ भी हो चार्ज तो दोनों आउटर सर्फेस पर होगा यानि कि इस केस में चार्ज इधर डिस्ट्रिब्यूटेड होगा एक सेकेंड विंडो रहन इंटू प्रॉब्लम ओ माइगा झाल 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 आवाजारे ये? ये सुब्सक्राइब ने आवाजारे ये? बस दो मिनिट और इसको कंप्रीक कर देते हैं इस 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 केस में क्या होगा कि चार्ज इसके पूरे वाल्यूम में डिस्ट्रिब्यूट नहीं होकर सिर्फ दोनों सर्फेस पर होगा है ना जो दोनों साइट सर्फेस पर डिस्ट्रिब्यूट होगा तो इस सर्फेस पर और इस सर्फेस पर बाकि सब कुछ होई है क्यूव इन क्लोज्ड में अब हम इसको ऐसा लिख सकते हैं है कि कि सर्फेस चाल्ज डेंसीटी सिग्मा कि इंटू इस पाई आर स्क्वेर सल्फेस अरिया पर जितना चार्ज होगा और इस पाई आरे स्क्वाइर सर्फेस एरिया पर इतना चार्ज होगा दोनों का सम्ट डाट इस ट्वाइस आप दिस मैच है ना तो पाई आरे स्क्वाइर कैंसल हुआ यह टू टू कैंसल हुआ तो इस केश में आपका फॉर्मूला आ जाएगा सिग्मा अपॉन टू एप्सिलन नॉट की जगह सिग्मा अपॉन एप्सिलन नॉट जो फाईलली एविल बेग्वल टू सिग्मा अपॉन एप्सिलन नॉट यह आपका इलेक्ट्रिक फिल्ड का फॉर्मूला हो गया फॉर कंडक्टिंग सर्फेस ठीक है यह सो तो आप लोग एसी वर्मा पूरा सॉल्व कर सकते हो पहली पिछली लेक्ट्र में कर सकते हो एक ठीटिकल पॉर्चन है ठीओरियों आफ कंडक्टर्स वह सिखाना बागी है वह सिखा दूंगा नेक्स्ट लेक्ट्र में यह चैप्टर खतम हो जाएगा ठीक है कॉपी कर लीजिए इसको आज के लिए इतना है जिसका जिसका हो जाए एक एक करके लिव कर सकते हैं स्क्रीन खुला रहेगा मैं सिर्फ रेकॉर्डिंग पाुज कर देता हूं कर दो करते हैं